केंद्रीय बजट 2023 से 24 के मुख्य बिंदु। केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट कार्य मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण ने आज शून्य एक फरवरी 2023 को संसद में केंद्रीय बजट 2023 से 24 पेश किया। बजट की मुख्य बातें इस प्रकार से हैं। भाग टाइम्स प्रति व्यक्ति आय करीब नौ वर्षों में दोगुनी होकर एक दशमलव नौ सात लाख रुपए हो गई है। टाइम्स भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ा है और यह पिछले नौ साल में विश्व की दसवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था से पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है। टाइम्स कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में सदस्यों की संख्या दोगुनी से अधिक होकर 27 करोड़ तक पहुंच गई है। टाइम्स वर्ष 2022 में यूपीआई के माध्यम से 126 लाख करोड़ रुपए के 7,400 करोड़ डिजिटल भुगतान किए गए हैं। टाइम्स स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत 11.7 करोड़ घरों में शौचालय बनाए गए हैं। टाइम्स उज्ज्वला योजना के तहत 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिए गए। टाइम्स 102 करोड़ लोगों को लक्षित करते हुए कोविड रोधी टीकाकरण का आंकड़ा 220 करोड़ से पार। टाइम्स सैंतालीस दशमलव आठ करोड़ प्रधानमंत्री जनधन बैंक खाते खोले गए। टाइम्स पीएम सुरक्षा बीमा योजना और पीएम जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत चवालीस दशमलव छह करोड़ लोगों को बीमा कवरेज। टाइम्स पीएम सम्मान किसान निधि के तहत ग्यारह दशमलव चार करोड़ किसानों को दो दशमलव दो लाख करोड़ रुपए का नकद हस्तांतरण। टाइम्स बजट की सात प्राथमिकताएं सप्तऋषि। इनमें शामिल है समावेशी विकास, अंतिम छोर अंतिम व्यक्ति तक पहुंच, बुनियादी ढांचा और निवेश, निहित क्षमताओं का विस्तार, हरित विकास, युवा शक्ति तथा वित्तीय क्षेत्र। टाइम्स आत्मनिर्भर स्वच्छ पादप कार्यक्रम का शुभारंभ 2200 करोड़ रुपए के प्रारंभिक परिव्यय के साथ उच्च गुणवत्ता वाली बागवानी फसल के लिए रोगमुक्त तथा गुणवत्तापूर्ण पौध सामग्री की उपलब्धता बढ़ाने की उद्देश्य से किया जाएगा। टाइम्स वर्ष 2014 से स्थापित मौजूदा एक सौ सत्तावन चिकित्सा महाविद्यालयों के साथ ही संस्थानों में एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज खोले जाएंगे। टाइम्स केंद्र अगले तीन वर्षों में तीन दशमलव पाँच लाख जनजातीय विद्यार्थियों के लिए 740 एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों में अड़तीस हजार आठ सौ अध्यापकों तथा सहयोगी कर्मचारियों को नियुक्त किया जाएगा। टाइम्स पीएम आवास योजना के लिए परिव्यय छियासठ प्रतिशत बढ़ाकर उनासी हजार करोड़ रुपए किया गया।
टाइम्स रेलवे के लिए दो दशमलव चार शून्य लाख करोड़ रुपए की पूंजीगत निधि का प्रावधान, जो 2013 से 14 में उपलब्ध कराई गई धनराशि से नौ गुना अधिक और अब तक की सर्वाधिक राशि है। टाइम्स शहरी अवसंरचना विकास कोष यूआईडीएफ की स्थापना प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में आई ऋण की कमी के उपयोग के माध्यम से होगी। इसका प्रबंधन राष्ट्रीय आवास बैंक द्वारा किया जाएगा और इसका उपयोग टीयर दो तथा टीयर तीन शहरों में शहरी अवसंरचना के निर्माण के लिए सार्वजनिक एजेंसियों द्वारा किया जाएगा। आगे जानने के लिए भाग दो का इंतजार करें। Please subscribe, like and share.